आईए फिरिसे आपका एक बार स्वागत है आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि जो आप दुनिया से और अपने आपसे मांगोंगे वोही आपको मिलेगा वाटेवर यो आस्क जो भी आप आस्क पूछेंगे वोही आप रिसीव करेंगे जो आप पूछेंगे जो आप मांगोंगे वोही आपको मिलेगा दुनिया में जो आप मांगते है जो आपको चाहिए वो आपको मिलता नहीं है जो भी आपको चाहिए वो आपको मिलता नहीं है जो भी आपको चाहिए ही चाहिए वो आपको मिलता है मतलब मैं उसके सिवाय चलाऊंगा नहीं मैं उसमें कोई कॉम्प्रमाइस करूंगा नहीं मुझे वो चाहिए ही चाहिए ऐसा जब है कि मैं otherwise I will not compromise तो वो आपको पक्का मिलेगा आपने देखा होंगा कि आपने अभी तक जो भी चाहा है जिसके लिए भी आपने commitment क्या हुआ है जो भी आपने पक्का मन में ठान लिया है वो आपको मिला हुआ है और उसे ठान से नहीं होता है ठान देने से मतलब मन में ठान लेने से नहीं होता है वो आपको पूछना पड़ेगा अपने आप से पूछना पड़ेगा आत्मविश्वास नहीं है लोग हरेव है, पुरा हरा हुआ इंसान है लोगों को ऐसा लगता है कि कुछ संभो नहीं है, ये मेरे लिए संभो नहीं है, जिवन जिना लोगों के लिए बहुत टफ है, लोग एने hand to mouth है, और जब लोग ऐसे है थोड़ा सा toughness आपके तरफ से चाहिए, थोड़ा सा discipline आपके तरफ से चाहिए थोड़ा सा अनुशासन आपके तरफ से चाहिए आप ये दुनिया के ओपर विजे पास हकोंगी आप ये देखेंगे कि आप अपने दिमाग में क्या ढालते हो आप अपने potential को क्या जानते हो, पहचानते हो हम हर्दम देखते हैं कि हमारा जो पुरा मन है न, उसका 10 प्रतिशत हिस्सा conscious mind है, और 90 प्रतिशत हिस्सा जो है subconscious mind है तो 90% का तो वापर ही नहीं करते, 10% जो conscious mind है उसके वापर करते आप अपने subconscious को पूछिए subconscious को पूछे आपको क्या चाहिए, subconscious को देखो उसके पास में इतनी capability है इतने highest potential है आप अपने आपको पूछो क्या मैं मेरे potential का इस्तेमाल पूरा कर रहा हूँ क्या मेरी capability का इस्तेमाल में कर रहा हूँ मुझे अंदर क्या डालना है क्या नया सीखना है क्या अपने आपको मैं question कर रहा हूँ तो अपने आपको question करना चालू करो दुनिया को question करना चालू करो फिर आपको देखने मिलेंगा कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ कुछ भी मेरे लिए संभव है यहां से आप आते हो कि मेरे लिए कुछ भी संभव है तो definitely आप वो कर सकोंगे उसके लिए आपको अपने आपके उपर question करना पड़ेगा लोगों के उपर question करना पड़ेगा अपने आपकी potential पहचान नहीं पड़ेगी हम physical fitness के लिए काम करते है physical diet plan हमारे पास में कितना खाना कितनी calories है gym में जाना की नहीं जाना fitness करना की नहीं करना mental diet plan आपके पास में क्या है आप mental को मतलब अपने दिमाग को क्या feeding करते हो क्या खाते हो दिमाग को क्या खिलाते हो मैं हर्दम देखता हूँ कि मेरा मेरा जो partners है मेरे partners जो है वो सब motivational and inspirational speakers जो भी इंडिया के जो इंडिया के बाहर के वो मेरे travel partner है मैं उनके साथ में सफर करते रहते हूँ आपका travel partner कोन है आप सुपह उटे है तो आप क्या positive दिमाग में डालते हो कौनसे वीडियो आप सुनते हो कौनसे किताबे आप पढ़ते हो अंदर क्या डालते हो अचली अचली पाशा जहा बोलाजाता है कि आपका सभाव हो आपका आजू बाजू के पांच لوगे उंका average निकाल में अपका financial status है तो आपको येदी आगे बढ़ना है इस दिन्दगी में अपने आपको सवाल करना पड़ेगा अपने आपको tough जो है toughness वो बहार लाना पड़ेंगा अपना लोग कमज़र है लोग नहीं चाहते है कुछ होना चाहिए करके लोगों को मालूम नहीं कुछ करना है और कुछ संभव है उनके लिए आपको मालू है तो आप यह कर सकते है कि अंदर क्या डालो बहार क्या निकलेंगा वो आपको पता लगेंगा फिर तो आप जो भी अंदर डालते हो जो भी दिमाग में डालते हो जो भी दिमाग को फीड करते हो वो ही आपको मिलेंगा तो जो आप पूछनगे वो आपको मिलेंगा जो आपको चाहिए वो आपको डिफिनिटली मिलेंगा मगर आपको यह देखना पड़ेगा कि मुझे अंदर क्या डालने का है क्या डालने का है positivity कौन सी डालने की है positive attitudes और जो मैं अंदर जो भी डालूँगा वो बाहर निकलेंगी मुझे देखना है कि मेरे industry में कौन सा number बढ़ना है मुझे जी मेरे business में आगे बढ़ना है तो कौन सा number one है मेरे business में वो क्या करता है उसका highest potential क्या है उससे ज़्यादा अच्छा मैं क्या कर सकता हूँ क्योंकि जो creative लोग है जोनों कुछ तभी नया किया हुआ है वो बहुत आगे बढ़ चुके है अपको creativity अपने आप में जो फसी ही है अपने आप में जो अंदर दबी ही है उसको बाहर निकालना पड़ेगा और वो निकालके आपने देखना पड़ेगा कि मैं नया क्या कर सकता हूँ मेरे लियर नया क्या संभव हो जो अभी तक तुपने भी किया नहीं है मेरे बिजनेस में ऐसा क्या नया संभव है जो अभी तक मैंने सोचा भी नहीं है मेरे बिजनेस में ऐसा क्या मैं नया कर सकता हूँ जो अभी तक मैंने किया भी नहीं है तो अपने आपकी creativity जो है अपने आप में उसको बाहर निकालो खुद को question करो अपने business में क्या नया चल रहा है वो देखो अपने highest potential है उसको ललकारो उसको आवाज दो और फिर देखो आपकी तरकी कैसी होंगी तो जो आपको मांगें उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा अपने आपसे मागना पड़ेगा उसके लिए अपने आपको एक time निकालना पड़ेगा रोज सुवर time निकालो 15 मिनिट से लेके 30 मिनिट तक आप meditation में बैठो solitude में बैठो, अकले बैठो पुरा बदन relax करके बैठो और visualize करो, मेरा दिन कैसा जाएगा मैं आज क्या करने वाला हूँ मेरा आज का क्या plan है मुझे मेरे से क्या demand करना है मैं मेरा आज कितना best perform कर सकता हूँ यह जिन्दगी में आज मैं नया क्या कर सकता हूँ ऐसा 15 मिनिट से लेके 30 मिनिट तक अपने आपको पूछो plan बनाओ और काम को लग जाओ देखो आपको आपने जो भी सोचा हूँगा जो भी आपने प्लिस्ट कियोंगी जो भी आपने visualize किया हूँगा वो पूरा दिन में उतर जाएगा मुझे पक्का विश्वास है कि नो देखो हर वेक्तिन जेल में बंद है उसको लगता है कि मैं नहीं कर सकता मेरे लिए संभो नहीं है दुनिया पूरी जेल में बंद है आपके आजो बाजो के लोग जेल में है में बंद है ये वीडियो जो है वो लोगों को दो लोगों को फैलाओ लोगों को जानने दो कि उनमें क्या potential है कितना अच्छा काम कर सकते हैं कितना बड़ा काम हो कर सकते हैं इतना फैला हो कि हमारा देश जो है न वह एकदम तरक्की करेगा सबसे आगे निकल जाएगा हमारे यहां अकोला में हॉस्पिटल है जहां हमां mental health for all सげए मांसीख स्वास्टि सकते हैं ताकि हम लोगों को mental health के बारे में जांकरी दे सकें लोगों को motivate कर सकें inspire कर सकें कर सकें और लोग उनके जिंदगी में तरक्की करें हमारा motto यह हमारा mission है आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूँ शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो और बेल आको आपको सबसे पहली बार आजाएंगे थैंक्स फर वाचिए प्राइब कर दो जाएंगे